बारिश का मौसम हो यह ठंड हो गर्मा गर्म नास्ता का मज़ा ही कुछ और है क्यों उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने गार्लिक पास्ता बनाया है जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाली है और इस तरह की रेसिति आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इसमें जो ग प्रकत हैं फिर से मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी मज़दार रेसिपी तो फटा-फट से मेरे चैनल को सब्स्प्राइब करिया और चलिए आगे बढ़ते हैं तिकते हैं किस तरह से मैंने गार्लिक पास्ता को बनाया है तो गार्लिक पास्ता बनाने के के लिए सबसे पहले हमें चाहिए बेसिक इंग्रिडियन पास्ता हैं यहाँ पर मैंने तगबग दो छोटे बाल पास्ता को लिया है जैन्यापर दो वहराइटी की पास्ता है मैंअ उप कई दो आद्मी के लिए सफिछेंट हो गाया चोटी सी कडाई में मैंदे क्या है थोड़ा सा पानी ले लिया है सफिजेंट पानी जिसे की हमारा सारा पास्ता उब जाए और उसे बॉइल कर ले आप गैस इसएbaren चड़ा कर ठोड़ा सा ज्यादा हीट कर ले ताकि यह तश Ugh तो चलिए हमारा जो पानी जो है वो उबलना चालू और अब हम क्या करेंगे इसमें पटाफट से अपने पास्ता को डाल लेंगे और यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं हमारा जो पास्ता है वो एक दूसरे से चिपके ना इसके लिए हम यहाँ पर उबल पे पानी में दो तीन भून टेल डालेंगे या घी भी डाल सकते हैं और इसे दस मिनट के लिए उबलने देंगे मीडियम फ्लेम पर पर ग्रेवी बनाने के लिए हमने आपर दो टमाटर लिया है थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए हरी मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हैं कॉन्टिटी और हाँ जी यह तो मेन है इस रेसिपी का बादशाह है लसन तो इतनी सारे लसन काफी है हमारे लिए अब इसी हम क और यह गया लसन इसे हम अच्छे से क्राइंड कर लेंगे और इस तरह से हमारा ग्रेवी जो है तैयार है जो की पास्ता को जबरजस्त स्वाद देने वाला है मैं बता रहा हूं कसम से मजा आ जाए तो दस मिनट बार हमारा जो पास्ता है वो उबल गया है ठीक डंक से यहां पर हम डालेंगे आधा चमच नमक पास्ता के क्वांटिटी के इसाब से नमक डालना है और दो तिर मिनट मीडियम फ्लेम पर इसे इसी तरह पकाएं तो दो तीर मिनट पकाने के बाद पास्ता हमारा ब्योटिफुलरी रेडी है अच्छे से पक चुका है इसे हम क्या करेंगे इसका जो पानी है उसे हम निकाल लेंगे तोकि जो भी एक्सेस स्टार्च है उबलने के बाद पानी में मिक्स हो गया है और इसे निकालना ज़रूरी है गर्मा गर्म पास्ता निकल चुका है अब हम थोड़ा से इसमें ठंडा पानी डालका अब हम नॉर्मल पानी डालका इसे अच्छे से दो लेंगे ताकि जो एक्सेस स्टार्च है जोगी मेटीरियल है इसके सरफेस पर लगाया वो निकल जाए तो अच्छे से इसे दो लेना है और इसका जो है पानी निकलने दे अच्छे से जाब ले और इसे एक बड़ी सी थाली में फैला दे ताकि अच्छे से ठंडा हो जाएका पूल करना है तो चलिए नेक्स्टेप की तरफ बढ़ते है तो यहां पर हम देख लेते हैं मैंने कौन-कौन सी सबजी ली है जिसको पास्ता में डालना है यहां पर मैंने लिया है एक शिम्रा मिर्च तो उसे आप अपने तरीके से कट कर सकते हैं आप लंबा कट कर सकते हैं वायर शेप कर सकते हैं चुटा-चुटा कट कर सकते हैं यहां पर मैंने डाइगनली कट किया इसे एक शिम्रा मिर्च काफी है इतनी सारे पास्ता के लिए और यह कट कर तयार है अब हमने यहा से मैंने छिल दिया हैं ऐसे छिलने से क्या होता है जो छिलका होता है वो पतला निकलता है और मोटा छिलका वेस्ट नहीं होता है उसे हम लंबे-लंबे पीसेज में इस तरह से काट लेंगे कितना ब्यूटिफुल है सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होने वाला है यहां पर मैंने एक कड़ाई दी है और कड़ाई में तीन से चार चमच राइस ब्रैंड ऑईल डाला है एक और चीज़ यहां पर डालनी है जो स्वाद आपका बढ़ाएगा सर्सों के दाने एक छोटा चमच और यहां पर सारी सब्दियों को डालने एक यह करके जो आपने काटेंगे दो से तीर मिनट इस तरह से भुने और अच्छे से भुनने के बाद अच्छे से तेल में मिक्स करने के बाद इसे हम क्या करेंगे ढक देंगे के लो फ्लेम पर 7-8 मिनट के लिए तो 7-8 मिनट के बाद ये 70-80% फुक हो चुका है जो सबजी है वो अच्छे से पक चुकी है यहाँ पर हम डालेंगे सबजी के स्वाद के अनुसार नमक इसे थोड़ा सा मिला लेंगे और 2-3 मिनट तक इसे अच्छे से भूनेंगे अब हमने यहाँ पर क्या किया है जो पकी सबजी है उसे फैला लिया है कड़ाई के साइड्स में और बीच में देख रहे हैं दोस्तों कितना सारा तेल अल्रेडी बचा हुआ है हमने एक्स्ट्रा तेल यहाँ पर डाला नहीं है इस बात का आपको ध्यान देना है तो इसमें हम क्या करेंगे जो हमने ग्रेवी बनाया था उसे इस पर डाल देंगे तो जो एक्स्ट्रा तेल हमारा बचा है वो ग्रेवी भुलने में काम आएगा इस तरह से ग्रेवी को भुलने देंगे और हलका सा उबाय लाने पर हम यहाँ पर डालने वाले हैं ग्रेवी के स्वाद करेंगे नमक थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेंगे सब्जीस में घुल दाय कोई दिकत नहीं है और इसे अच्छे से आप भुन लिजिए जब तक कि यह पूरी तरह से सूखन जा इस तरह से देखिए यह मसाला जो है हमारा जो ग्रेवी और सब्जी का जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही बढ़ियां आप देख सकते हैं तेल भी अलग से हमें दिखाई दे रहा है यहां पर हम डालेंगे पानी एक बाउर यहां पर आप पानी डालें क्योंकि ग्रेवी जो हमारा अच्छे से भुन चुका है और अब हम क्या करने वाले हैं इसमें पानी डालकर ग्रेवी को हलका से पतला कर रहे हैं ताकि जो पास्ता का हर एक दाना है उसमें लिपट जाए और फिर तो कमाल हो जाएगा यहां पर हमने उबले पास्ता को डाल दिया है और बस परफेक्ली आपका जो गार्लिक पास्ता है परफेक्ली रेडी होने वाला है इसे ओड़ा सम मिलाना है अच्छे से मिलाना है प्य और गर्मा गरम गार्लीक पास्ता रेडी है इसे अब बारिश में खाई है ठंडे में खाई है नास्ते में बनाई है बहुत ही मज़ा आने वाला है बहुत ही जबरगस है और तू आदनी के लिए सफिशेंट है वैसे एक मज़े की बात बता हूँ मैं इसे अकेला ही खाने वाल झाल झाल